Hello students, this is CA Karishma Bansal from My Future Academy. आज अपन लोग थ्योरम 7.4 एंड 7.5 करेंगे। 7.4 में अपन को एस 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 कॉन्ग्रुएंसी करनी है और 7.5 में अपन को आर एच एस कॉन्ग्रुएंसी करनी है। अभी तक अपन ने क्या क्या देखी है? एक एस ए एस देखी है, एक ए एस ए देखी है और एक ए ए एस देखी है, राइट। अब अपन लोगों को क्या देखनी है? एस एस एस, मतलब जब दो ट्राइंगल की तीनों साइड्स, मतलब जैसे पी क्यू यहाँ पे किसके बराबर है? सी बी के, पी आर किसके बराबर है यहाँ पे? ए सी के, क्यू आर किसके बराबर है यहाँ पे? ए बी के। तो यहाँ पे क्या हो रहा है? ट्राइंगल की तीनों ट्राइंगल, तीनों साइड्स दूसरे ट्राइंगल की तीनों साइड्स के बराबर है। तो ये तुम्हारा क्या हो गया? दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए by S S S congruency rule. और सीपीसीटी से क्या प्रूफ हो जाएगा? पी इज इक्वल्स टू, यहाँ पे पी किसके बराबर होगा तुम्हारे? बी के बराबर होगा। क्यू किसके बराबर होगा तुम्हारे? वो तुम लोगों को उस हिसाब से देखना पड़ेगा। तुम लोगों को यहाँ पे angle P Q R A B C के बराबर नहीं है, ध्यान रखना। वो तुम लोगों को देखना पड़ेगा कि कौन सा एंगल किसके बराबर है। कैसे देखोगे भाई? जैसे P Q is equals to C B है, राइट, तुम्हारा Q R is equals to A B है और P R is equals to A C है। तो तुमको कैसे पता चलेगा ट्राइंगल पी क्यू आर किसके बराबर है, ट्राइंगल पी क्यू आर किसके बराबर है? देखते हैं। जब पी तो यहाँ पे बी और बी आ रहा है तो क्यू किसके बराबर है? बी के, और एक ये किसके बराबर हो जाएगा? ए के। एक और तरीका है देखने का कि देखो ये दोनों, ये थ्री वाले और ये ये लाइन और ये लाइन के बीच में कौन आ रहा है? ए, और ये लाइन और ये लाइन के बीच में कौन आ रहा है? आर, मतलब आर और ए एक दूसरे के बराबर है। तुम लोग चाहो तो वैसे भी देख सकते हो, तुम लोग चाहो तो जो मैंने ऐसे बताया वैसे भी देख सकते हो। आता है थ्योरम 7.5। थ्योरम 7.5 तुम्हारा R H S congruency rule है। आर एच एस का मतलब समझना, आर मतलब एक राइट एंगल होना चाहिए, दोनों ट्राइंगल के हाइपोटेनस इक्वल होना चाहिए और दोनों साइड में से कोई एक साइड इक्वल होनी चाहिए। मतलब ये तुम्हारा जैसे यहाँ पे ये दोनों 90 है, ये हाइपोटेनस और ये हाइपोटेनस, इन दोनों के हाइपोटेनस सेम होने चाहिए। अब बच्ची कुछ दो साइड में से कोई भी एक साइड दोनों ट्राइंगल की बराबर होनी चाहिए। तो ये तुम्हारा हो गया राइट एंगल हाइपोटेनस साइड, ठीक है, ये आर एच एस हो गया। एक्सरसाइज 7.3 पे आते हैं। एक्सरसाइज 7.3 में क्वेश्चन नंबर 1 में तुमको एक डायग्राम दिया गया है। डायग्राम में बोला है एक ए बी सी है और एक बी डी सी है, ये दोनों तुम्हारे आइसोसेलेस ट्राइंगल है। आइसोसेलेस ट्राइंगल है तो और बोला है तो A B is equals to A C हो जाएगा और B D is equals to D C हो जाएगा। ये दोनों एक दूसरे के इक्वल है तो तुम्हारे अगर एक ये ट्राइंगल है ए बी सी और एक छोटा सा ट्राइंगल है बी डी सी। ये साइड इसकी इक्वल होगी, ये साइड इसकी, क्योंकि आइसोसेलेस है, तो ये एंगल इसके इक्वल और ये एंगल इसके इक्वल, मतलब ये बड़ा वाले एंगल एक दूसरे के इक्वल है और ये छोटा वाला और ये छोटा वाला इक्वल है। अगर ये बड़ा वाला और ये छोटा वाला इक्वल है, ये बड़ा वाला ये छोटा वाला इक्वल है, तो ये छोटा वाला और ये छोटा वाला भी एक दूसरे के क्या होगा, इक्वल होगा। ये चीज़ अभी से दिमाग में बिठा लो। प्रूफ अभी फर्स्ट में बोला है, प्रूफ करो कि ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल एक दूसरे के बराबर है। देखो क्वेश्चन में गिवन है कि ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये कॉमन है, तो S S S congruency rule से ये दोनों देखो क्या क्या चीज़ें सेम है। सबसे पहले तो तुम लोगों का ए पी ए पी कॉमन है, तुम लोगों का ए बी और ए सी एक दूसरे के बराबर है, और तुमने अभी सी पी सी टी से ये प्रूव कर सकते हैं, अपन ने ये दोनों ट्रायंगल इक्वल प्रूव किए ना, तो सी पी सी टी से ये प्रूव कर सकते हैं कि ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के बराबर है। तो क्या हो जाएगा, ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के बराबर है इस ट्रायंगल में, ये कॉमन है और ये ये साइड और ये साइड इक्वल है, तो एस ए एस, ये एस बीच वाला एंगल एस और एस, ऐसे ऐसे ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब प्रूफ करना है कि जो ए डी है, ये ये जो ए पी है, ये इस लाइन को, इस एंगल को और इस एंगल को दो इक्वल हिस्सों में तोड़ रही है। अरे यार बहुत इजी है, तुम लोगों ने फर्स्ट में ये इस वाले में जो ये ट्रायंगल प्रूफ किया था फर्स्ट वाले में, तो इससे ये तो प्रूफ हो गया था कि ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के बराबर है। अगर ये दोनों एंगल एक दूसरे के बराबर है, मतलब ए पी एंगल ए को तो बाइसेक्ट कर रही है, अब एंगल डी को बाइसेक्ट कर रही है कि नहीं वो अपन देखते हैं। अपन के पास दो ट्रायंगल है, एक ये ट्रायंगल एक ये ट्रायंगल। अपन को पहले इन दोनों को इक्वल प्रूफ करना पड़ेगा। देखो ये दोनों तो ऑलरेडी इक्वल है सीपीसीटी से, अभी अपन ने ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल इक्वल प्रूफ किया तो सीपीसीटी से ये और ये साइड भी इक्वल हो गई और ये साइड तो कॉमन ऑलरेडी है, तो इस तरह से अपन बोल देंगे कि भाई तीनों एस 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 से ये सॉरी, तो अपन ये बोल देंगे एस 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 से ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल एक दूसरे के बराबर है। अगर ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के बराबर है तो सीपीसीटी से ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के क्या हो जाएगा, इक्वल। तो तुम्हारा ये प्रूफ हो गया कि जो ए ए पी है वो ए को भी बाइसेक्ट कर रहा है और एंगल डी को भी बाइसेक्ट कर रहा है। एक बार वापस समझ लो स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या के बराबर दी थी, ये साइड इसके बराबर दी थी और ये दोनों में कॉमन है, तो ये तुम्हारा एस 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 से प्रूफ हो गया। अगर एस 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 से ये इक्वल हो गया तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बाय सीपीसीटी इक्वल हो गया। अगर सीपीसीटी से ये दोनों एंगल इक्वल हो गए तो क्या हो गया, ये जो ये जो लाइन है उस ये एंगल को क्या कर रही है, बाइसेक्ट करके जा रही है। अब मैंने क्या बोला, अब मैंने सेकेंड वाले में ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल को इक्वल प्रूफ किया। अगर ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के इक्वल प्रूफ हो गए तो सीपीसीटी से ये साइड और ये साइड एक दूसरे के इक्वल हो जाएगी। अब अपन ये वाले ट्रायंगल लेंगे, छोटे वाले। छोटे वाले दो ट्रायंगल में ये इसके बराबर है, ये साइड इसके और ये कॉमन है, तो एस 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 से ये दोनों छोटे वाले ट्रायंगल भी एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे। अगर छोटे वाले ट्रायंगल एक दूसरे के बराबर है तो सीपीसीटी से ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। तो मतलब जो ए पी है वो ए एंगल ए को भी बाइसेक्ट कर रही है और एंगल डी को भी बाइसेक्ट कर रही है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। नहीं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में बोला है कि प्रूफ करो कि B, B P D, B P D ये जो है वो 90 डिग्री है। अब इसके लिए अपन को क्या पता है, अपन को ये पता है, अपन ने ये दोनों ट्रायंगल अभी सिमिलर प्रूफ किए। अगर ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के इक्वल है तो मतलब angle B P D is equals to ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के इक्वल होगा। मैंने क्या बोला, अगर ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल एक दूसरे के इक्वल है मतलब सीपीसीटी से ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के बराबर होगा। मैंने लिखा angle B P D is equals to angle C D P by CPCT. अब मेरे को ये दिख रहा है कि ये एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन पे ये दो एंगल बन रहे हैं, तो ये क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर बना रहे हैं। तो मैंने लिखा angle B P D plus angle C P D is equals to one eighty. अब ये दोनों एक दूसरे के बराबर है तो मैं सी पी डी की जगह बी पी डी लिख सकती हूँ। तो मैंने लिखा B P D plus B P D is equals to one eighty, तो two B P D is equals to one eighty. अब टू वहाँ पे डिवाइड में चला जाएगा तो B P D is equals to ninety. तो प्रूफ हो गया कि जो ए पी है वो यहाँ पे कर चुके हैं कि ए, ये ए, बी पी और सी पी एक दूसरे के बराबर है। देखो 90 डिग्री तो प्रूफ हो गया, यहाँ पे अपन ने प्रूफ किया, और ऊपर अपन ने यहाँ पे ऑलरेडी क्या प्रूफ किया था कि बी पी और पी सी एक दूसरे के बराबर है। बी पी और पी सी कैसे बराबर हुए थे, अपन ने ये दोनों ट्राइंगल को सिमिलर प्रूफ किया था, तो सीपीसीटी से ये दोनों साइड भी एक दूसरे के इक्वल हो गई थी। अब मतलब ये जो लाइन है ये 90 डिग्री भी बना रही है और इस लाइन को बाइसेक्ट भी कर रही है, मतलब दो इक्वल हिस्सों में भी तोड़ रही है। क्वेश्चन नंबर टू पे आता है। क्वेश्चन नंबर टू में सिर्फ सीधा सीधा बोला है प्रूव करो जो ए डी है वो ए को बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक है भाई, ये ट्रायंगल है, ये दोनों एक दूसरे की इक्वल है। बोल रहा है कि ये यहाँ पे 90 डिग्री बना रहा है। ठीक है, चलो देखो क्या क्या सेम हो जाएगा तुम्हारा। अ, यहाँ पे ये 90 90 बन रहा है, ये सेम हो जाएंगे, ये एंगल is equals to ये, ये साइड is equals to ये, और ये कॉमन साइड होगी। तुम लोग ये देखो S S A, S S A करके कोई भी क्राइटेरिया नहीं है, तो कैसे पता चलेगा बच्चा यहाँ पे 90 डिग्री दिया है तो ये 90 और ये 90, इसका हाइपोटेनस और इसका हाइपोटेनस एक दूसरे के बराबर, और इन दोनों की एक साइड बराबर, मतलब यहाँ पे कौन सा रूल लगेगा, आर एच एस रूल लगेगा। तो बाय आर एच एस ये दोनों ट्रायंगल अगर एक दूसरे के इक्वल हो गए, अगर आर एच एस से ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के इक्वल हो गए, मतलब तुम्हारा जो बी ए डी और डी ए सी ये दोनों एंगल भी एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे बाय सी पी सी टी। अगर ये दोनों एंगल एक दूसरे के इक्वल है, मतलब ये जो लाइन है वो इस एंगल को क्या कर रही है, बाइसेक्ट कर रही है। जब भी बाइसेक्ट करने का प्रूफ करना हो ना तो क्या करने का, छोटा वाला एंगल और छोटे वाले एंगल को इक्वल प्रूफ कर देने का, तो वो दोनों इक्वल प्रूफ हो जाएंगे। तो ये प्रूफ हो जाएगा जो ये लाइन है ना ए डी, वो बी सी को क्या कर, वो लाइन वो क्या कर रही है, उसको बाइसेक्ट कर रही है। ठीक है, चलो, अब ये तुम लोगों को ए को बाइसेक्ट करना ये प्रूफ हो गया। अब एक और बोला है कि प्रूफ करो, ये जो लाइन है ना वो बी सी को बाइसेक्ट करिए। तुम लोगों ने एंगल ए को बाइसेक्ट करिए, वो तो ये एंगल और ये अगर बी सी को बाइसेक्ट करना प्रूफ करना है तो मुझे क्या प्रूफ करना पड़ेगा? बी डी और डी सी एक दूसरे के बराबर है। बी डी और डी सी एक दूसरे के बराबर कब होंगे? जब ये सीपीसीटी से प्रूफ होगा। सीपीसीटी से कब प्रूफ होगा? जब अपन ने ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल को इक्वल प्रूफ किया। हाँ, अपन ने ऑलरेडी आर एच एस से ये दोनों ट्रायंगल को इक्वल प्रूफ कर दिया। अगर ये दोनों ट्रायंगल इक्वल है, मतलब बी डी और डी सी भी एक दूसरे के इक्वल है बाय सीपीसीटी, इसका मतलब है जो ए डी है वो एंगल ए को भी बाइसेक्ट कर रही है और वो जो लाइन है, वो जो साइड है बी सी, उसको भी बाइसेक्ट करके दो इक्वल हिस्सों में तोड़ रही है, बी डी और डी सी। ठीक है, आते हैं question number third. Question number third में बोला है कि दो ट्राइंगल है, प्रूव करो कि वो इक्वल है। भाई इसमें तो सारी चीज़ें ऑलरेडी दी है कि भाई ए बी पी और पी क्यू एन है, उसमें ए बी पी क्यू के बराबर है, पी एन और ए एम बराबर है और बी एम और क्यू एन बराबर है। तो भाई इसमें प्रूफ हो गया कि ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल एक दूसरे के इक्वल है। मतलब सारी चीज़ें क्या बोला है कि ऐसा बोला है कि तुम्हारा ये साइड और ये साइड इक्वल है, बी सी और क्यू आर इक्वल है और मीडियन इक्वल है। बच्चा एक चीज़ याद रखना, अगर मीडियन इक्वल है तो तुम्हारी जो आ, ये छोटे वाले पार्ट होंगे वो भी क्या होंगे, इक्वल ही होंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा A B is equals to P Q given, P N is equals to A M given और B M is equals to Q N. क्यों? Equal of half are equal, equal of half are equal. ठीक है, तो इससे प्रूफ हो गया ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट है बाय एस एस एस। अब सेकंड में प्रूफ करना है बड़ा वाला A B C is equals to P Q R. कैसे प्रूफ होगा? क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है ए बी पी क्यू के बराबर है और बी सी पूरी वाली नीचे वाली लाइन क्यू आर के बराबर है, ये दोनों प्रूफ हो गए। अब ऑलरेडी अपन ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल इक्वल प्रूफ कर चुके हैं, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है बाय सीपीसीटी। तो मैं लिख सकती हूँ angle A B C is equal to angle P Q R. क्यों? Because of CPC C और पी क्यू आर एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे अपन का तीन चीज़ें प्रूफ हो गई, ये साइड और ये साइड, ये वाला नीचे वाली साइड और नीचे वाली साइड और बीच वाला एंगल, मतलब S S S A S से ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हो गए। क्वेश्चन नंबर फोर होमवर्क रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको आर एच एस यूज़ करना है, 90 डिग्री दिया हुआ है, बहुत ईजी है, एक कॉमन साइड है, हाइपोटेनस इक्वल है, आर एच एस यूज़ करके तुमको ये दोनों को इक्वल प्रूव करना है। क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव होमवर्क रहेगा। उसके अलावा कि ये सम्स यहाँ पे खत्म होते हैं, कोई डाउट हो तो पहले पूछ लेना। और इसके जो इलस्ट्रेशंस वाले पार्ट है वो एक बार आप देखना, बहुत ज़्यादा इजी है, इसके अंदर कुछ कॉम्प्लिकेशन नहीं है। इलस्ट्रेशन नंबर सेवन मैं करवाऊंगी, इसको एक बार आप पेंडिंग में रखो। इलस्ट्रेशन एट आप ट्राई करना, बहुत ज़्यादा ईजी है, डाउट हो तो मुझे पूछ लेना।